आचार्य रजनीश को चार्वाक दर्शन के नष्ट होने का जितना दुख रहा है, उतना दुख उन्होंने कभी भी नालंदा यूनिवर्सिटी के जलाए जाने पर अभिव्यक्त नहीं किया। आप देख रहे हैं न, यह है दोहरे मापदंड का प्रमाण। प्रोफेसर रजनीश के भाषण एवं नव बौद्धों के मंतव्य वक्तव्य यूट्यूब एवं सोशल मीडिया के माध्यम से परोसे जा रहे हैं। क्या लोग चार्वाक फिलासफी को पुनर्जागृत करना चाहते हैं? कदापि नहीं, ये लोग तो इस बहाने विद्वानों को गाली दे रहे हैं। वास्तव में ऐसे लोग हैं जो पूजन प्रक्रिया को धर्म समझ लेते हैं। भारत में धर्म की परिभाषा को आम जनता ने समझ लिया है। अति बुद्धिवादी तर्कशील लोगों को बताना चाहता हूं कि केवल Religious Practices and Rituals धर्म नहीं है। धर्म व्यापक स्वरूप में समझने वाला गंभीर एवं चिंतनशील होता है। प्रोफेसर रजनीश एवं तथा कथित प्रगतिशील लोग चार्वाक दर्शन के रचनाकारों को विक्टिम प्रदर्शित करने के प्रयास में आज भी सक्रिय हैं तथा भारत के वैदिक साहित्य को नकारात्मक पोर्ट्रे करना चाह रहे हैं, ताकि भारतीय सांस्कृतिक निरंतरता समाप्त हो और अति एवं धूर्त भौतिकवादिता का विस्तार हो। यही रक्ष संस्कृति है। ऐसे ही रक्ष संस्कृति का विस्तार होगा। इलेक्ट्रिक संस्कृति का विस्तार कम्यूनों एवं वर्तमान परिप्रेक्ष्य में न्यू मीडिया के जरिए किया जा रहा है। मैं अपनी बात को विस्तार देने से पहले दर्शन को दो सेगमेंट में रखना चाहता हूं। भारतीय दर्शन दो भागों में विभक्त है। पहला भाग है आस्तिक दर्शन और दूसरा है नास्तिक दर्शन। आस्तिक दर्शन वैदिक व्यवस्था को स्वीकृति देता है, इसके विपरीत नास्तिक दर्शन में वैदिक व्यवस्था के लिए कोई स्थान नहीं है। आस्तिक होना आस्तिक न होना भारत के संदर्भ में सर्वथा व्यक्तिगत मामला है। आपने कभी नास्तिक की मॉब लिंचिंग अच्छी है? शायद कभी नहीं। खास तौर पर ब्राह्मण तो अर्थात विद्वान तो यह कभी नहीं करता। विपरीत विचारों के विस्तार को के प्रति भारत में किसी भी तरह का बल प्रयोग किसी भी ब्राह्मण ने किया हो तो प्रमाण बताइए। दूसरी ओर अनहलक का उद्घोष करने विचारक के साथ हुए व्यवहार की जानकारी संपूर्ण पढ़ने लिखने वालों को है। चार्वाक दर्शन ने कुछ सिद्धांत जनता के सामने रखे थे, जो इस प्रकार हैं। चार्वाकों का मानना है कि जो दिखता है वही सत्य है, जो अदृश्य है वह अस्तित्वहीन है, असत्य है। पंचमहाभूत पदार्थ दुनिया में उपलब्ध है, परंतु चार्वाकों ने आकाश या स्पेस को इसलिए अस्वीकार दिया क्योंकि वह पदार्थ नहीं है। अति भौतिकतावादी चिंतन एक दर्शन कैसे हो सकता है?
चार्वाक दर्शन के अनुसार चार मूलभूत तत्वों पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु से उत्पन्न होती है। आकाश शून्य है। आकाश शून्य है ऐसा तो विज्ञान भी नहीं मानता। चार्वाक दर्शन प्रत्यक्ष को ही प्रमाण मानता है। ब्रह्मा आत्मा सब निरर्थक कल्पनाएं हैं, यह चार्वाक दर्शन का एक महत्वपूर्ण बिंदु है। पुनर्जन्म के संबंध में हजारों कहानी और यथार्थ संपूर्ण विश्व में देखे गए हैं। ऐसी स्थिति में आत्मा के अस्तित्व ही होने की कल्पना कैसे की जा सकती है? स्वयं आचार्य रजनीश जन्म जन्म के किस्से सुनाते रहे हैं, इसके बाद उन्होंने चार्वाक दर्शन किस साहित्य को जला देने की बात करते हैं। यह दर्शन जीवन के अंतिम लक्ष्य को सुख की खोज निरूपित किया है तथा दर्द से बचने की वकालत करता है। जीवन का अंतिम लक्ष्य सुख की खोज और दर्द से बचना है, यह सुझाव देता है। यह दर्शन भारतीय वैदिक साहित्य का विरोध करते हैं। चार्वाक दर्शन की पुस्तकों के जलाए जाने के संबंध में आज तक कोई प्रमाण नहीं है। फिर भी आचार्य रजनीश आहत हुए थे। आचार्य के उनका दुख जायज है, होना भी चाहिए। क्या आप जानते हैं कि चार्वाक दर्शन में पंचमहाभूत तत्वों में से आकाश तत्व गायब है? इसका अर्थ है कि क्वांटम फिजिक्स झूठ पर चल रहा है। प्रोफेसर रजनीश से बेहतर कौन महसूस कर सकता था, यह जानते हुए भी कि हिरोशिमा नागासाकी में परमाणु बम गिराए गए। सोचिए, जो परमाणु दिखाई नहीं दिया उससे इतना बड़ा विध्वंस कैसे हो गया। चार्वाक और प्रोफेसर रजनीश के बीच एक लंबा अंतराल था। परमाणुओं का अस्तित्व पहचान लिया गया था, बावजूद इसके प्रोफेसर रजनीश ने चार वाक्य साहित्य के कथित तौर पर जलाए जाने का शोक मनाया। पहले मैं समझता था कि प्रोफेसर रजनीश नालंदा विश्वविद्यालय की अग्नि को महसूस कर रहे होंगे, परंतु रजनीश जी जैसे महाप्रज्ञ लोग छोटी छोटी बातों को प्राथमिकता क्रम में क्यों रखेंगे, बताइए भला। मित्रों, नव बौद्धों को भी इसी बात का दुख है। महात्मा बुद्ध ने कहा था, दुख से मुक्ति प्राप्त करना ही जीवन का लक्ष्य होना चाहिए। मित्रों, प्रोफेसर रजनीश हो या कोई भी नवबौद्ध, जहां पंडितों को गाली देने का मौका मिले ऐसा शुभ अवसर भला छोड़ना चाहेगा कोई। जो लोग कथित तौर पर चार्वाक साहित्य के ब्राह्मणों द्वारा जलाए जाने पर मातम मना रहे हैं, उनके लिए मिर्जा गालिब का यह शेर ही काफी है।
जला है जिस्म जहां दिल भी जल गया होगा। कुरेदते हो जो अब राख जुस्तजू क्या है। नव बौद्धों को चाहिए कि वे निंदा, कुंठा, ईर्ष्या एवं दोषारोपण को छोड़कर राष्ट्र निर्माण में अपनी ऊर्जा लगाएं। नकारात्मक वातावरण पैदा करने से राख कुदेरते रहोगे। ईश्वर को माने न माने, आराधना करें न करें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, परंतु सर्वत्र एकात्मता के भाव को जिंदा रखना किसी भी दर्शन का मूल उद्देश्य है। जब आप सुख को सर्वोपरि मानते हैं तो दूसरों को दुख देने वाले आधारहीन आरोप क्यों लगाते हैं? कोई ईश्वरवादी है, कोई प्रकृतिवादी है, कोई वेद को मानता है, कोई नहीं मानता, इन सबसे ऊपर मानवता है। प्रोफेसर रजनीश और नव बौद्धों ने जिस तरह का वातावरण निर्मित किया है उसे खत्म करने की जरूरत है।